कि बिटा आज स्टार्ट करते हैं हम लोग लिब्रे राइटर ठीक है ठीबल सी में बहुत ज्यादा क्वेश्चन जिससे आते हैं और माइक्रोसाफ वर्ड से कम आ रहे हैं है ना तो माइक्रोसाफ वर्ड जैसे ही है ये लगबग कमांड भी लगबग सब सेम ही है थोड़ा बहुत अंतर मिलेगा आप लोगों को तो ध्यान से पढ़ना इसको क्योंकि सारे क्वेश्चन एमस वर्ड की जिगां लिब्रे आफ आफिस राइटर ठीक है पहले हम स्टडी करते हैं जो नोट मैंने आप लोगों को दिया है ठीक है वो पढ़ते हैं यहां पर दिया है जूम थोड़ा करता हूं ज्यादा क्लियर रहेगा आप लोगों को लिब्रे आफिस राइटर यही मैंने आप लोगों को दिया है ठीक है और चुल बेटा, word processing ही हैं दोनों software MS Word और Libre Office Writer ये दोनों word processing software है ठीक है? जैसे Britannia क्या है? biscuit है, gunday क्या है? biscuit है, parlay क्या है? biscuit है, वैसे ही MS Word क्या है? word processing है, Libre Office Writer क्या है? word processing है, इतना ध्यान भी रखना और कुछ ही जी आप लोग बता रहा हूं मैं तो बेटा, ये देखो, Libre Office is a free and open source office suit ये क्या है? ये free है ये Libre Office के अंतरगत ही आता है, Libre Writer और ये free है, open source है कोई भी इसको download करके use कर सकता है ठीक है? कुछ चीज़े इसके बारे में है developed by the document foundation ये foundation के द्वारा ये developed किया गया था initial release date, कब ये RM में start किया गया था कब इसका starting था, कब ये बनाया गया था 25 January 2011 को ये launch हुआ था ठीक है? written in कौन सी language लिखा गया है? ये C++, XML and Java में लिखा गया है platform कौन सा है? मतलब कौन से OS पे चलता है? ये Windows पे, Linux पे, Mac पे चलता है ठीक है? अब मैं नोट बुक पढ़ता हूँ आप लोगों के लिए लिब्रे ओफिस राखना है, ये थोड़ा पुराना हमें आपको नया दिखाता हूँ देखो बीटा, फ्रेश रिलीज हुआ है 7.0.3, 29 सक्टूबर 2020 को ठीक है? अभी ये 4 भी आ चुका है मतलब 7.0.4 बोल सकते हैं ये है लेटिस्ट याद रखना ये लेटिस्ट मार्केट में आ गया है नेट से डाउनलोड कर सकते हो अब मैं नोट बुक पढ़ता हूँ आप लोगों के लिए लिब्रे ओफिस राइटर वर्ट प्रोसेसिंग बेसिक है कि कैसे ओपन किया जाता है दिक हैं यहाँ पे दिया है पढ़ लेन आप लोग अब हम ब cancellous राईटर ओपन करते हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे राईटरल और यहाँ डलो आर आई देंको यहाँ पे आगया your जैसे मैंने टाइप के वहाँ पे आ गया हम जैसी क्लिक कर देते हैं और यह खुल जाएगा आप देख सकते हो ठीक है यह खुल गया है मैं जूम आउट करता हम यह है आपका लिब्रे आफिस राइटर एकदाम Microsoft Word जैसे ही है और देखो कुछ इसका जो इंटरफेस है मैं आप लोगों समझाता हूँ ध्यान से देखना मैं थोड़ा जूम करता हूँ ठीक है मैं थोड़ा जूम करता हूँ देखो यह जो है आपका और मिनिमाईज माक्सिमाईज यह बटन सेवी है देख सकते हूँ और यहां पर यह है आपका टाइटल बार टाइटल बार है यह आपका और यह जो लिखा है Untitled 1 Libre Office Writer अब हमेशा याद रखना बेटा कि यह title bar है आपका और यहाँ पर default name उसका होता है Untitled 1 ठीक है पहला नाम उसका होता है Untitled 1 Writer का ठीक है और इस extension नाम मैं दिखाता हूँ आपको यह देखो एक Libre Writer की file है इस पर right click करोगे जब आप और नीचे properties में जाओगे तो आपको यहाँ पर एक नाम दिखाएगा ODT मैं थोड़ा जूम करता हूँ ध्यान देखना Open document text मनलब ODT ODT क्या होता है इसका extension name होता है भूलना मत जैसे हमारा जात इस उचक यह होता है हमारा नाम होता है जैसे यादो, सिंह, राजवर, मौर्या वैसे ही हर फाइल का अपना extension नाम होता है राइटर फाइल का extension नाम क्या होता है ODT भूलना मत ओके और यह जो है बेटा यह है आपका menu बार देखो फाइल, एडिट, व्यू, इंसर्ट, फॉर्म, स्टाइल, टेबल, फॉर्म, टूल्स, विंडो, हेल्प यह सब क्या है बेटा menu बार है भूलना मत ठीक है फर्स ट्राइटर बार, सेकेंड मेनू बार कितने है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, ग्यारा राइटर में क्योशन बनता है कि राइटर में कितने menu है यहाँ पर एक ग्यारा है बोलना मत और यह है आपका स्टेंडर्ड टूल बार ठीक है क्या बेटा, स्टेंडर्ड टूल बार बोलना मत इसको भी और यह है बेटा, आपका फॉर्मेटिंग टूल बार, ठीक है यह स्टेंडर्ड टूल बार, यह है फॉर्मेटिंग टूल बार, इसको भी मत बोलना और आपका यह जो है यह रूलर आपको पता ही है जैसे वर्ड में था, क्लियर अब यह workspace है यह जो खाली है ना जगें ठीक है यह जो पन्ना है खाली इसको workspace बोलते हैं और इधर आप जाओगे इस side यह आपका क्या है sidebar इसको बोलते हैं क्या बोलते हैं तो आपको अच्छे दिखेगा और zoom देखो यहाँ पर page बताया जाए कितना page है कितने page कौन से page पर आप काम कर रहे हो आपको कितना word आपने type किया जिरो word जिरो characters ठीक है अभी जिरो आपने type किया है कुछ नहीं type किया है और style कौन से default रहती है और कौन से language यूस करते हैं US से और zoom in, zoom out यहाँ पर उपलब्द है देख सकते हो clear आप इसको आराम से word में भी same था जैसा आपने use किया वैसी same है यह बोलना मत आप लो और और एक बात बोलना मत बेटा क्योंकि मैंने बताय था कि आपको जो command कई होते हैं जैसे open होता है, save होता है, save as होता है, close होता है, exit होता है नई file बनाना होता है, यह वो सब word वाले command भी इसमें उपलब्द हैं, ठीक है, उनके साथ साथ में बहुत सारे हैं यहाँ पर तो भोलना मत और आगे मैं आपको पढ़ते हुए पत्त समझाता हूं, यहाँ में पढ़ते हैं, तो आप जूम करता हूं, तो आप समझ में पाइटर का extension होता है, ठीक बताई चुगा हूं है, menu बार, title बार के ठीक नीचे menu बार होता है, menu है, file, edit, view, insert, format, style, table, form, tools, windows, help, ठीक है, इन menu के अंदर सब menus होते हैं, clear, इन भी बता दिया मैंने, आगे चलते हैं, status bar, status bar, यह window में सबसे नीचे होता है, यहाँ number of pages बताये जात हैं, page के total character भी बताया जाते हैं, यह सब मैंने दिता है आप लोगों को, कौन से style का उपयोग किया गया है, default, sorry, वो भी बताया गया है, language कौन सा था, वो भी बताया गया है, default language कौन सा उपयोग किया गया है, तथा single, multiple या book view भी change कर सकते हैं, यहाँ, zoom या, zoom in या, zoom out भी कर सक करते हैं, clear, यह भी बता दिए अब लोगों को मैंने, अब यहाँ पर file menu बार, file menu ओपन करने के बाद, यहाँ पर कई सारे options मिलते हैं, इनके shortcut keys को याद कर लेना चाहिए, याद रखना, ठीक है, पहला क्या है, new, इस command के द्वारा हम नए document बना सकते हैं, shortcut keys, control n है, भूलना मा shortcut keys बहुत important है, इसके, याद रखना, control n, तीम तीम पढ़के फिर प्रेटकल दिखाता हूँ, open, अगर पहले से कोई document बना रखा है, computer में, तो इस command के द्वारा open कर सकते हैं, shortcut keys, control o, और next क्या है, open remote, अगर आपने कोई document, google drive या one drive पर store किया है, यहाँ से internet connect करके open कर सकते हैं, क्योंकि यह सब online cloud storage होते हैं, ठीक है, अब इसका प्रेटकल करते हैं, चलते हैं, file menu में click करते हैं, देखो new, new से क्या है, आप नई file बना सकते हो, और भी बहुत सारे question है, मैं आपको इस वीडियो में आगे चले करूँगा, और next वीडियो में, आप नई इसका shortcut की क्या है, control and, बहुत important है, ध्यान सुनना, open क्या है, बताए दिया, पहले से आपने कोई file बना के रखी है, राइटर की तो open कर सकते हो, open remote क्या होता है, ध्यान समझना, open remote मतलब होता है, online, आपने कोई file को स्टोर करके रखा है, Google Drive अगरे में, इसो click करते हैं, देखते हैं, आप, जो आपका, जैसे, बहुत लुग mobile पे, Google Drive पे save कर सकते हैं, अगर mobile खो गई, उनको username, password याद हो, तो नया mobile लेकि जब login करते हैं, तो पूरा number और पूरे जितने photos, videos से वापस मिल लाता है, उन्हें, तो वो online storage पे होता है, ठीक है, चुकि यहां username और password याद रखने internet पे द्वारा, आप अपने file को Google Drive से, या One Drive से, और भी बहुत सारे हैं, उनसे download कर सकते हो, clear, इसनको बोलते हो open remote, मतलब remote के द्वारा, मतलब internet पे जो file store रहती, उसको remote पे दार open कर सकते हो, clear, okay, next डेकते हैं, क्या है, present document, कोई document को पहले से बन कर, बना कर रखा है, तो इसकी history community में से खोल सकते हैं, ठीक है, close क्या है, document को close, या बन कर सकते हैं, wizard, अगर आप कोई later बना चाहते हैं, या facts भेजना चाहते हैं, तो यहां से बना सकते हैं, templates क्या है, यहां पर हम template बना सकते हैं, manage template का shortcut की, control plus shift plus end, remember, बोलना मत, okay, आगे practical देखते हैं, file menu में क्लिक करते हैं, यहां पर दिखो दिया है, बेटा, recent document, तो recent document क्या होता है, कि अभी तक जितनी हाली में, जितनी file पर आपने काम किया है, file की history दिखाता है, है ना, आप 8-10 दिन में, 4-5 दिन में, बार-बार बार बहुत सारे files, अगर जितनी files के आप बार काम कर रहे हैं, तो वो यहां पर आ पर लेटर, facts वगरा, facts होतना आप यूज में नहीं हो रहा है, तक लेटर क्या होता है, लेटर आप लिक करोगे, तो आप उसको अच्छे से यूज कर सकते हो, नए डंग से, अब यह जो आ रहा है, यह जो दिख रहा है, आपको यह लेटर विजार्ड है, आप इसको नेम एंड, लोकेशन वगरे, सब कुछ ताइब करके आप लेटर विजार्ड, नेक्स जो है, तो पता ही आप लोगों को, टैंपलेट सेव करना, उपन टैंपलेट करना, वड बताई दिया था, एक खास तरह के अपना विशेष तरह कोई फॉर्मेट बना के कोई चीज बन क्या जा सकता है, वर्जन, डॉक्मेंट का कई वर्जन बना सकते हैं, से शौ्टकट की है, सेव कर सकते हैं, सेव रिमोट, से रिमोट, Google Drive या वण वाउनद जैसे, ऑल्लाइन क्लाउड स्टोरिज पर फाइल को सेव कर सकते हैं, इसके लिए इंटनेट कनेक्स अनिवार है, आगे देखते हैं, यहाँ पे फाइल में जाते हैं, यहाँ पे देखो क्या है बेटा, टेम्पलेट हो गया है, रिलोड, रिलोड से क्या होता है, जैसे पहले यहाँ पे कुछ टाइप कर देते हो, टाइप कर देते हो, फाइल में करते हो, देखो रिलोड कॉप्शन, आप करते हैं मैं तिखाता हूं आपको मैं हिस्ट्री में से फाइल उपन करता हूं जो अलड़ी सेव की हुई है ठीक है इसमें रिसेंट डिकुमिने जाके फुर्टी फाइव ओडिटी यह मैंने से क्या है जो मैं पढ़ा रहा था देखो यह पुरानी फाइल है इसमें जब जाते है आप क्लिक कर दो डॉकुमेंट फिर से लोड होगा और तौकर करेग सकते हो वर्जन देखते हैं मिन क्लिक करते हैं इसमें क्या होता है thac far étaient वर्जन कशला थे की और फिर उसको eben एक नाम देते हो और फिर दूसरे वर्जिन के लिए आप वही फाइल उठाते हो, दूसरा वर्जिन में कारे स्टार्ट करते हो, अगर दूसरे वर्जिन में कोई गलती हो जाती है, प्रोब्लम सा जाती है, तो इसको क्या करते हो, आपको लगता है कि पहले वर्जिन फाइल अच्छी थी, तो आप इसको discard कर सकते हो मतलब इसको नहीं रखके आप पहले वर्जन का रख सकते हो ऐसे कर सकते हो यहां पर इसको फिर से करना है तो आप सेव करोगे तो अपने आप आ जाएगा आप और ऑसको बंद करता हूं और बंद करके कुछ है मैं फिर से वर्जन में जाता हूँ क्योंकी सेव किया है फिर वर्जन क्लिक करता हूं और सेव निउ वर्जन ठेक है और तू देता हूं और ओके करता हूं ठीक आज देखो पहला वर्जिन यहां पर है दूसरा वर्जिन यहां पर है यह कब से हुआ 1231 2020 को आप ने चलते हैं फाइल में जाता है नेक्स यह पता ही तुम लोगों को पहले पढ़ा चुका हूं सेव याद रखना जो ओपन रिमोट है वैसे से रिमोट है मतलब आप क्या करता है किसी फाइल को ऑनलाइन स्टोरिज पे डालते हो जैसे वन ड्राइप गूगल ड्राइप यहां पर चीज है यहां पे सेव कर देते हैं जैसे फुलीगा यहाँ जैसे ऊपन और सेव इंडियू कुलती है इसे फिक नुविटा आप जो भी हो पस्टर डाल गूगल ड्राइप या किसी बीडिट पे अपना डाल शीना पास्टर डाल के आप ऑके कर सकते हैं कॉपी सेव करने के लिए होता है सेलेक्ट और मुलब से वाले सेलेक्टर पूरा का पूरा डॉकुमेंट सेलेक्ट हो जाएगा यह कमांड के द्वारा नेश क्या है एक्सपोर्ट फाइल को पीडिएफ या दूसरे पीडिएफ है पीडिएफ में आप लोग देखी रहे हो इसमें आके अच्छे से नेक्स्ट अपना सेंड डॉकुमेंट को मेल कर सकते हैं अब प्रेटिकल कर लेते हैं नेक्स देखते हैं फाइल में जाएगा ओपन करते हैं यहां पर यहां सेव कॉपी मतलब क्या होता है जो प्रेट पूरानी सेव कर रखी इसे 45 ओडिटी ऐसी इसकी एक कॉपी हम नेक्स्ट सेव कर सकते हैं यह आप लोग कर सकते हो सेव जैसे करते हैं यहां पर कभी विए तो सेलेक्ट और होता है तो पूरा-पूरा जितना भी तुमारे टेक्स रहेंगी एक्सपोर्ट क्या होता यहां पर यहां पर एीप युट बहुत होता है और अप इसको क्लिक करो और नाम दो और जहां सेव कर ना साब पे अड्रेस्ट देदो और सेव करतों फट आफट के हो जाएगा ठीक है कोई बड़ी बात नहीं जैसरे मैं इसी फाईल को PDF के करना है तो आजब नोक रोगों कर देखना तो हो जाएगा आपको करके देखना हैं जैसे सेव करके देखना तो यह सामने आ जाए जैसे मैं 45 in une coffee करता हूं और जैसे सेव करूँगा मैं थोड़ा करता हूं सेव पर क्लिक करता हूं तो देखो अपने आप यह आजाए export कर दो सीधा और सीधा देखो यह PDF बन जाएगा अपने आप सामने आपके आ जाएगा थोड़ी दिर में तो थोड़ा time ले रहा है यह टेक है तो कई पर भी time लेता है यह आपको और हाँ वो save हो गया है दिखा नहीं रहा है मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर देखो आपको जूम करता हूँ मैं यहाँ पर दिखाता हूँ यह फाइल है यहाँ पर PDF फार्मेट में save हो गई है जाहां देखना यह PDF फार्मेट है यहाँ पर मैंने save कर देदा इसको double के लिए तो खोल जाए यह फाइल यह आप देख सकते हो कि यह PDF है प्रिविव इन वेब ब्राउजर डुकुमेंट को वेब ब्राउजर के प्रिविव इन फिरह रिर्यर की होता है जलिकार आए केमध के लिए होता है अनच सब्सक्राओं के प्रिंट मनेक यह चेक खते हैं उनिया है किकी में क्माद के लिए होता है पहले ही बता चुका हूँ चेंज कर सकते हैं जैसे orientation margin आधी default page orientation portrait होता है default paper size later होता है जिसकी लंबाई 11 inch और 4.5 inch होती है ओके और printing के लिए A4 size का उपयोग होता है A4 paper का size यानी चोड़ाई 8.27 inch और लंबाई 11.69 inch होता है यह बूलना मत आगे पेट कल देखते हैं next देखते हैं यहाँ पर send command है send देखो क्या होता है email as document save and send जिसे word में था वैसी यह भी है pdf में send कर सकते है email as microsoft word यह भी कर सकते हैं यह command इसके लिए होता previewing web browser क्या होता है कि जैसे आप internet अपना use करते हो ना web browser में चालू करते हो वैसे इसको चालू कर सकते हैं मैं यह command use करता हूं click किया और आपको दिखाता हूं कैसे यह खुलता है देखो मैंने click कर दिया है और यह देखो यह खुल गया देखरें एक web browser जैसा खुला है ठीक है ज प्राइब जूम करता हूं मैं कि फाइल में जाते हैं यहां पर दिया प्रिंट प्रिंट इसको क्लिक करोगे तो आपका प्रिंट आउट कैसा आएगा वह चेक कर सकते हैं यहां पर क्लिक करोगे शॉटकट की बहुत इंपर्टेंट याद अगना control shift प्लस हो भोलना मत इंगल पेंज जो इसे आप देख सकते हो कर सकते हो और प्रिंट दे सकते हो अपको बिम्त प्रिंट प्रिंट में क्लिक करते हैं यहां प्रिंट अब सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर दिया है पिंटर मेरा एपशन है आप 200 सिरीज का है आपको प्रॉपर्टीज क्लिक करते हो तो उसके बारे में पूरी व्यक्ष्ट आपको मिल जाएगी देखो डुक्मेंट साइज यहां पर बहुत सारे पेज़ेस दिया है एफोर भी है दिखो यह फोर दिया है और सब का साइज आप चेक कर सकते हो पोर्ट्रेट लैंड्सकेप है ना मतलब खड़ा खड़ी अच बेड़ा बेड़ी होता है यह सब पेपर टाइप कैसा है क्वालिटी कैसा है है ना तो यह पूरा प्रिंट प्रिव्यू यह सब पूरा देख सकत है मेंटेंस आपको करना नहीं है लेकिन मेंटेंस का भी होता है अगर कुछ थोड़ा बग प्रॉब्लम अगर आ जाता है प्रिंटर में तो आप यहां से थोड़ा सर्फिसिंग कर सकते हो एक सब्सक्राइब यहां पर दिया है तो इसको क्लोज करते हैं एक नेक्ट क्या है हो ठीक है नेक्ट देखते हैं नेक्ट चलते हैं यहां पर दिया है अगर आप ट्रिपल सी का एक्जाम पर्स कर जाते हैं तो नाइलिट क्या इन्मिरसिटी है जैसे हमारी कर रहा कॉलेज इसे पुरांचल वगर है ना वैसी यह टेक्नलोजी की है नाइलिट इन्मिरसिटी की तरह से एक सर्टिफिकेट इस्जू किया जाता है मतला आपको दिया जाता है जो की ऑन लाइन सर्टिफिकेट होता है जो की आप नायलिट की वेबसाइट से लोड्र currently करने के बाद आपको एक डिजिटल सिगनेशर वेरिफाइड करना पड़ता है अब इसको ध्यांस मज़ना मैं आपको दिखाता हूँ पहले अब बच्चों यह देखो यहां पीए सर्टिफिकेट होता है जब ट्रिपल सी पास कर जाते हो तो ऐसा डाउन्लोड होता है ठीक है अब ध्यांस देखना अभी यहां पर डाउन्लोड करते हो तो ऐसा क्वेश् क्या करते हैं ऐसी ले लेते हैं जबकि इंकास डिशल सिंग्नेचर नहीं हुआ है और ऐसा यह अथराइज नहीं कहीं लेगी जाओ तो कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा ठीक है तो डिशल सिग्नेचर कैसे होता है मैं आपको दिखाता हूँ कि यह हर अपना यह ऑनलाइन जित इस लिए यहां पर डिशल सिग्नेचर नहीं है इसलिए यहां पर हम यहां पर नहीं दिखा रहे हैं आपको क्लियर अब नीचे क्या यहां पे ऑप एग्सट कुछ रिफ फिर्ट के स्ट्रूल की भूलना महतने है और पूरा का पूरा यह विंडों बंद करने सब्सक्राइब करना है तो ऑप लोग क्या करना कि पैन और नोट बुक लेके आप इसको लिख सकते हो ना तो मैं इसको पूरा दिखा रहा हूँ और practical करते time ठीक है practical करते time आप इसको note कर सकते हो clear आप रोक रोक के अपना जितना भी shortcut की है इसको लिख सकते हो clear फिर मैं और वीट दिखा देता हूँ आपको ठीक है next दिखा देता हूँ मैं आपको यह भी देख लो 17 से start है इसको द्यांत से देख लो आप लो ह और इसको note कर लेना ठीक है इसको अच्छे से लिख लेना रोक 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 ही विडियो को रोक रोक के आप theoretical में इसको अच्छे से नोट कर लेना वेटा ठीक है और भी दिखायत हूं मैं आप लोगों को यह देख लो ठीक है यहाँ पे दिया है वेटा और इसको रट्टा नहीं वाना लेगे कम सकम थोड़ा यात होना ही चीए वेटा ठीक है इसको वीडियो को रोग रोग के स्टाप पर करके मतलब पॉश करकर के आव आराम से इसको नोट डाउन कर लेना क्लियर जो थोड़ा सा और बचा है ठीक है इसको ध्यान से देख लो टोडल कितने वीड़ा 56 है यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है इसको नोट कर लेना तुम लोग यहीं पर स्टॉप कर रहा हूं ठीक है कहां तक एक्स़िड़ लेख इसके पूझ कर रहा हूं और यहाद रखना हमेशा यह जो है आप लोग का अप लोग जितना भी यह आपका होता है बहुत important होते हैं इनको अच्छे से याद करना और इसलिए थोड़ा सा छोटा वीडियो में बना रहा हूं राइटर का क्योंकि यह कभी आपने पढ़ा नहीं है और यह एकदम नया है आप लोगों के लिए और बहुत से बच्चों के लिए नया होता है जो कुराने बच्चे यह उसको भी पढ़ते रहना ठीक है तो आराम से पास हो सकते क्योंकि इतना याद रखना कि मेहनत जो करेगा वही पास होगा ठीक है तो मैं यह पर इसको स्टॉप कर रहा हूं